1900 के दशक में James Churchward नामक एक प्रिटिश लेखक और इंजीनियर ने एक हिंदू पुजारी से कुछ सीखा जिसने उन्हें अंदर तक हिला कर रख दिया हिंदू पुजारी के पास दो मिट्टी की गोलियां थी जिन पर एक अग्यात और रहस्यमय भाशा में कुछ लिखा हुआ था Churchward ने पुजारी को उन रहस्यमय भाशा को सिखाने के लिए पुजारी को अनुरोध किया उन गोलियों से ये पता चला कि पुराने काल में एक बहुत ही एडवांस्ट सभ्यता अस्तित्व में थी जिसे नाकाल के नाम से जाना जाता था वे आज के मनुश्यों की तुलना में शारीरिक रूप से बहुत बड़े थे और तकनीकी रूप से अधिक उन्नत भी थे चर्च वर्ड ने उनके मूल महाद्वीब के नाम का पता लगाया जो की M.U.M.U. था और उनके अनुसार पूरी मानवता की उत्पत्ती उसी महाद्वीब से हुई थी यह महाद्वीब हिंद महासागर या प्रशांत महासागर में कही स्थित था और सभी नाकाल लोग सिर्फ एक ही धर्म का पालन करते थे एक बार प्रमुख पुरातत्व विद्व विलियम निवन को मेक्सिको में उसी भाशा की लगभग 2500 मिट्टी की गोलिया मिली